तो आप सभी का स्वागत दोस्तों एक बार फिर से। और जैसा कि आपको मेरे शॉर्ट्स देख के या वीडियो देख के आइडिया हो गया होगा कि मैं इन दोनों जो हूँ uttarakhand में हूँ, यानी कि मैं अपने गांव में हूँ। और देखिए मैं आज आपको थोड़ी सी एक दो जगह की सैर करा रही हूँ यहाँ पे अपने गांव में या अपने घर के आसपास। तो शुरुआत जो है मैं यहाँ से करूँगी। किचन गार्डन है मेरे भाई साहब का, और देखिए उन्होंने ये लक्ष्मी कमल बिल्कुल मेरे घर के आसपास लगे हुए हैं और इनको मैं बहुत बार शॉर्ट्स में दिखा चुकी हूँ। बहुत सारे लगे हैं, मैं अपने यहाँ भी ले गई हूँ। और ये देखिए उन्होंने छोटे-छोटे ये सब मिर्च की क्यारियाँ हैं, यहाँ पपीते की क्यारियाँ, ये, ये इधर नींबू की क्यारी है, और ये इधर भी सब मिर्च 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 की क्यारियाँ, क्योंकि अब जो है बंदर यहाँ इतने ज़्यादा हो गए हैं कि वो कुछ छोड़ते नहीं है, इसलिए लोगों ने ऐसी चीज़ें लगानी शुरू कर दी जिनको बंदर खाते नहीं है, जैसे मिर्च वगैरह। और ये यहाँ पर पुदीना लगा हुआ है, देखिए ये भी फिर से मिर्च की क्यारी। और ये इधर देखिए सूरजमुखी का पौधा यानी कि सनफ्लावर, ये इधर भी लगा रखे हैं सनफ्लावर। ये देखिए इस पर बीज भी आने शुरू हो गए हैं, फूल सॉरी। और ये इतना बड़ा है, धीरे धीरे और ऊंचा जा रहा है। समझ लीजिए कि छोटा सा किचन गार्डन है। ये देखिए यहाँ पर भी मिर्चों की पौध लगा रखी है, कुछ कुछ इसमें शिमला मिर्च है, बाकी ये सारा मिर्च का खेत है आगे तक जहाँ तक आपको नज़र आ रहा है। ये इधर चेरी टमाटो मेरे ताऊ जी का ये खेत है। और ये यहाँ पर देखिए खरपतवार को जलाने के लिए जो है वो आग लगाई गई है। और कभी-कभी ऐसा होता है गलती से यही आग सारी जगह फैल जाती है, और मैं पर्सनली इसके फेवर में नहीं रहती हूँ वैसे, लेकिन ये है गांव में ऐसा ही चलता है। जो लोग पर्सनली वहाँ से मतलब मुझे जानते हैं या uttarakhand से हैं उनको पता होगा ये सब। और ये हमारी प्यारी भाभी जी हैं जो अपने खेत में काम कर रही हैं। हाँ देखो बिल्कुल घरेलू स्टाइल में, गांव वाले स्टाइल में अपनी लकड़ियाँ इकट्ठे करके ले जा रही हैं। और उसके अलावा एक और चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ। ये भाभी, ये मैंने कहा था ना हमारे ताऊ जी का खेत है, और आप यकीन नहीं करेंगे कल रात को जो इतनी भयंकर आंधी तूफान यहाँ पर आया था, पूरे पेड़ के देखिए सारे पुलम ज़मीन पे आ गए, जो बचे खुचे थे कुछ तो बंदर खा गए उनको। ये देखिए बंदरों ने ऐसी तबाही मचाई है ना इधर, सब कुछ खा जाते हैं, कुछ नहीं छोड़ते। इसलिए लोगों ने जो है फसल लगानी अब कम कर दी है। और ये यहाँ देखिए पूरे पुलम ज़मीन पे, पेड़ पे तो अब बचे ही नहीं है, बहुत कम कम नीचे वाली डालियों पे बचे हैं। शायद आपको इस टाइम दिख नहीं रहे होंगे क्योंकि मैं ये वीडियो शाम को शूट कर रही हूँ, दिन में तो हिम्मत ही नहीं पड़ती वीडियो शूट करने की। और ये यहाँ देखिए ज़मीन पे ये हाल है यहाँ पर।
ये सब बर्बाद हो गए क्योंकि आंधी ने जो है इनको अध कच्चा ही झाड़ दिया। और ये थोड़े खट्टे प्रजाति के हैं, जब पूरी तरह ये ब्लैक या काले जिसे बोलते हैं वो हो जाते हैं तब ये पके हुए माने जाते हैं। और ये यहाँ पर ताज़ा गोबर डाला हुआ है, जब ये काफ़ी टाइम इसको हो जाता है ये सड़ जाता है और सबसे बेहतरीन खाद इसकी बनती है। ये इधर इस खेत में झंगोरा कहते हैं ना, बोया हुआ है, झंगोरा तो बो रखा है, देखते हैं उसको जब टाइम होता है बंदर रखते हैं या नहीं रखते हैं। पूरा आगे तक पूरा खेत झंगोरे का है। और इस खेत में अभी अभी बुआई हुई है, मुझे नहीं पता इसमें किस चीज़ की मतलब बुआई <laughs> इन्होंने की है। ये भी मेरे जो भाई हैं उनका खेत है। और गांव में रिश्ते नाते ऐसे ही होते हैं। थोड़ा मुझे बोलने में परेशानी हो रही है क्योंकि यहाँ आते ही मेरे गले में बहुत भयंकर वाला इन्फेक्शन हो गया था, छाती जम गई थी पूरी, इसलिए मैं थोड़ा हाँफ हाँफ के बोल रही हूँ तो आपको अजीब सा लग रहा होगा। और ये भी देखिए गोबर डालने के लिए बना रखी है, बिल्कुल नान टाइप की। और जो जैसे वो होता है वो यहाँ से बाहर आ जाता और खेत में जो है पानी की तरह लिक्विड जो है, और खेत में जो है उसका बहुत अच्छा लिक्विड फर्टिलाइज़र बन जाता है। वो अखरोट का पेड़ सामने देखिए, ये भी यहाँ हमारे यहाँ अखरोट काफ़ी होते हैं क्योंकि ऊंचाई का इलाका है, इसलिए अखरोट बहुत ज़्यादा, पुलम, अखरोट, खुमानी, चूलू, ये हमारे पारंपरिक जो यहाँ फल हैं वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होते हैं। जैसे ये अखरोट का पेड़ है, देखिए सारे अखरोट से भरा हुआ है, पता नहीं बंदर इनको रखेंगे कि नहीं रखेंगे। ये चूलू का पेड़ है इधर, ये छोटा सा है लेकिन चूलू के बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं, मेरे घर के आगे भी बहुत है, उसको कई बार मैं शॉर्ट्स में दिखा चुकी हूँ। ये यहाँ फिर मिर्चियों की पौध इन लोगों ने लगा रखी है। मैंने कहा ना वो फसलें लगाते हैं जो अब बंदर नहीं खाते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ और मैं दिखाऊं, देखिए रोज़ का कितना खूबसूरत कलर इनके घर के आगे लगा हुआ है। ये भी मेरे भैया का घर है और देखिए कितने सुंदर इस पे बड़े बड़े रोज आ रहे हैं, माफ़ कीजिएगा। और रोज़ का साइज़ आप देख सकते हैं, जबकि मेरे यहाँ दिल्ली में जो है रोज़ इतने छोटे छोटे हो गए हैं। और सर्दी में जब मैं आती हूँ कभी तो इन रोज़ का साइज़ जो है इससे डबल से भी ज़्यादा हो जाता है इतना। और कलर भी देखिए, ये वाला तो बहुत ही पिंक रोज़, इंग्लिश रोज़ है ये। और देखिए कलर कितना खूबसूरत इसका है, कितने सुंदर ये रोज़ हैं यहाँ पर। और यहाँ से जहाँ से मैं चढ़ के आई हूँ अभी ऊपर, पूरा मैं आपको नीचे का व्यू दिखा देती हूँ। ये सारी हमारी सार है, सार मीन्स कि जहाँ खेत ही खेत, पहाड़ों में आपको पता है कि ज़्यादातर सीढ़ीदार खेत होते हैं जो पहाड़ों को काट काट के बनाए जाते हैं, हमारे पुरखों ने बनाए हैं। नीचे हमारा घर भी है, तो यहाँ जहाँ से मैं ऊपर से बना रही हूँ।
और इसी रास्ते से मैं देखिए चढ़ के ऊपर आई हूँ, आपको दिखाते दिखाते बीच बीच में वहाँ सारा मैंने दिखाया। वो हमारे गांव की मेन रोड है और आगे आगे जो आपको दिखाई दे रहा होगा हमारा मेन गांव है। इधर सामने दूसरे गांव हैं पूरे। और ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी तो मैं वीडियो को अभी रोक रही हूँ। बाकी अगला जो वो है मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगी आगे दूसरी तरफ की, मतलब कि दूसरी तरफ के जो खेत और जो सार या जो सीढ़ीदार खेत है मैं, मैं अगले वीडियो में आपको दिखाऊंगी। और तब तक के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स। वीडियो को देखने के लिए thank you so much. उम्मीद करती हूँ मेरे गांव का वीडियो आपको पसंद आया होगा।